मशहूर यूट्यूबर ध्रुव राठी के खिलाफ एक गंभीर कानूनी मामला सामने आया है। महाराष्ट्र पुलिस की साइबर सेल ने ध्रुव राठी के खिलाफ FIR दर्ज की है, जिसमें उन्हें लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की बेटी अंजलि बिरला को लेकर भ्रामक और फेक पोस्ट करने का आरोपी ठहराया गया है। इस विवाद ने एक बार फिर सोशल मीडिया की दुनिया में गर्मागर्म चर्चाओं को जन्म दिया है। दरअसल, हाल ही में ध्रुव राठी के नाम से चल रहे एक पैरोडी अकाउंट पर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की बेटी अंजलि बिरला के बारे में एक भ्रामक पोस्ट किया गया था। इस पोस्ट में दावा किया गया था कि अंजलि बिरला ने बिना यूपीएससी की परीक्षा दिए ही सफलता प्राप्त की। पोस्ट में यह भी आरोप लगाया गया कि अंजलि बिरला ने सिर्फ अपनी पहचान के बल पर यूपीएससी की परीक्षा पास की और इससे मोदी सरकार की शिक्षा प्रणाली का मजाक उड़ाया गया। पोस्ट में लिखा गया था, भारत एकमात्र ऐसा देश है जहां आप बिना परीक्षा दिए यूपीएससी पास कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला की बेटी के रूप में जन्म लेना होगा। अंजलि बिरला ने बिना कोई परीक्षा दिए यूपीएससी पास कर लिया, वह पेशे से एक मॉडल हैं। मोदी सरकार हमारी शिक्षा प्रणाली का मजाक उड़ा रही है। मामले की शिकायत अंजलि बिरला के कजिन द्वारा दर्ज कराई गई है, जिसमें आरोप लगाया गया है कि ध्रुव राठी ने न केवल अंजलि को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम किया बल्कि उनकी बिना अनुमति के तस्वीर का भी उपयोग किया। FIR में ध्रुव राठी पर भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ निन्यानवे, मानहानि 500, मानहानि की सजा 505, अंतर्राष्ट्रीय अपमान और आईटी एक्ट की धारा छियासठ के तहत आरोप लगाए गए हैं। FIR दर्ज होने के बाद संबंधित पैरोडी अकाउंट ने एक पोस्ट के माध्यम से माफी मांगी है। अकाउंट के मालिक ने लिखा, महाराष्ट्र साइबर पुलिस के निर्देशानुसार मैंने अंजलि बिरला पर अपनी सभी पोस्ट और टिप्पणियां हटा दी हैं। मुझे तथ्यों की जानकारी नहीं थी और मैंने किसी और के ट्वीट की नकल करके उसे शेयर कर दिया। इसके लिए मैं माफी मांगता हूं। हालांकि आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अधिकारी ने बताया कि बिरला के एक रिश्तेदार की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने यूट्यूबर के खिलाफ भारतीय न्याय संहिता बीएनएस की धाराओं के तहत मानहानि, शांति भंग करने के इरादे से जानबूझकर अपमान करने और शरारत करने के लिए बयान देने के साथ साथ आईटी अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है। जब यह बताया गया कि कथित फर्जी संदेश ध्रुव राठी के खाते से नहीं बल्कि एक पैरोडी खाते द्वारा पोस्ट किया गया था, तो अधिकारी ने कहा, हम मामले की जांच कर रहे हैं। पुलिस इस मामले की गहन जांच कर रही है और दोषियों के खिलाफ उचित कानूनी कार्रवाई करने के लिए तत्पर है। अगर आपको यह वीडियो जानकारीपूर्ण लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताएं। इसी तरह की ताज़ातरीन और महत्वपूर्ण खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।